इस साल Deposit के मुकाबले कर्ज की मांग बढ़ने की वजह से आने वाले दिनों में बैंकों की तरफ से Deposit की दरों में बढ़ोतरी की जा सकती है। Fix Deposit पर बैंक ब्याज ज़्यादा दे सकते हैं, ये दरों को बढ़ा सकते हैं। क्यों ऐसा हम कह रहे हैं? क्योंकि ये आंकड़ा सुनिए। इस साल April से August के दौरान Bank Deposit में 6.6 फीसद की बढ़ोतरी हुई, जबकि Credit की मांग 9 फीसद से ज़्यादा बढ़ी। Deposit के तौर पर बैंकों के पास कुल 11.9 लाख करोड़ रुपए आए, जबकि बैंकों से कर्ज में कितने गए? बारह लाख चालीस हजार करोड़ रुपए कर्ज के रूप में बढ़ गए। अब कर्ज ज़्यादा बढ़ रहा है, पैसा कम आ रहा है, इसलिए ये उम्मीद बन रही है कि Deposit पर ब्याज दरें जो हैं वो ऊंची रहेंगी, बैंक ज़्यादा आकर्षित करेंगे लोगों को ब्याज देकर कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आप FD में डालिए। इस बीच एक काम और हुआ, क्या हुआ? देश के सबसे बड़े बैंक SBI ने एक खास Homeloan की स्कीम लेकर आया, कहा भाई त्योहारों में अगर आप हमसे लोन लेंगे खास आकर्षक दरों पर आपको कर्ज देंगे। यानी कि एक तरफ बैंक आकर्षक दरों पर कर्ज बांटने की पेशकश कर रहे हैं, अपना लोन पोर्टफोलियो बढ़ा रहे हैं, एडवांसेस को और ज़्यादा बढ़ा कर रहे हैं, दूसरी तरफ ये भी करेंगे कि आने वाले दिनों में FD पर ब्याज भी बढ़ाएंगे। सर, कब तक जारी रहेगा ये पूरा खेल?
बैंक गहरी दुविधा में है। बैंकों का Credit और Deposit रेशियो बिगड़ा हुआ है। कर्ज की मांग बढ़ी और खासतौर से पर्सनल और अनसिक्योर्ड लोन की मांग तेजी से बढ़ी है, जहां बैंकों के लिए जोखिम भी ज़्यादा है और डिपॉजिटर्स के पैसे कम पहुंच रहे हैं, उसमें से कुछ में जो फाइनेंशियल सेविंग्स हैं उनमें भी गिरावट आई है। दूसरी दुविधा यह है बैंकों की कि महंगाई की जो परिस्थिति दिख रही है, रिजर्व बैंक जिस तरीके के संकेत दे रहा है और पूरी दुनिया में महंगाई का दौर लौटता दिखाई दे रहा है, ऐसी हालात में अगले साल 2024 के जुलाई अगस्त सितंबर तक ब्याज दरों में में कमी होने की गुंजाइश नहीं दिखाई देती, यानी ब्याज दरें ऊंची रहेंगी। ऐसी परिस्थिति में बैंकों को यह मैनेज करना मुश्किल हो रहा है। हालांकि जमाकर्ताओं के लिए अच्छी खबर है, जमाकर्ताओं को और लंबे समय तक FD पर या, या जो बैंकों में डिपॉजिट्स हैं उन पर बेहतर ब्याज का रिटर्न मिलने की संभावना है। लेकिन बैंकों की बैलेंस शीट के लिहाज से ये सूचना अच्छी नहीं है, क्योंकि बैंकों की बैलेंस शीट अभी फिलहाल जो Credit और Deposit का अंतर है उसके कारण दबाव में है। और दूसरी तरफ ये भी सूचनाएं हैं जो रिजर्व बैंक और बाकी एजेंसियां बार-बार कह रही हैं कि लोन जिस कैटेगरी में बढ़ रहे हैं वो सारे अनसिक्योर्ड लोन हैं, इसलिए वहाँ पर फॉल्ट लाइन है, वहाँ पर एनपीए बढ़ने का भी खतरा है। लेकिन अगर डिपॉजिटर हैं तो अभी आप 6-7 महीने तक ऊंची ब्याज दरों का आनंद तो कम से कम ले ही सकते हैं।